Hello guys, so again welcome to the new chapter of data structure, not new basically, जो हमने लास्ट टाइम डिस्कस किया था, इसके जस्ट प्रीवियस में हमने बात की थी AVL ट्री के बारे में। मैंने आपको बताया था what is an AVL tree, balancing factor क्या होता है, AVL ट्री को हम AVL ट्री क्यों बोलते हैं, ठीक है। बैलेंसिंग फैक्टर पे हम लोगों ने डिस्कस किया था। AVL tree is also known as height balance tree, ठीक है। ये सारा डिस्कशन हमारा था और हमने एक एग्जाम्पल से AVL ट्री डिजाइन भी किया था, इफ यू रिमेंबर। लेकिन मैंने आपको लास्ट टाइम याद है क्या बोला था कि इसके क्वेश्चंस आपको यूनिवर्सिटी के एग्जाम्स में मिलेंगे। आप देखिएगा अलग-अलग यूनिवर्सिटी कॉलेजेस को कि क्वेश्चन पेपर आप पिछले पाँच साल के उठाइए, आपको क्वेश्चंस मिलेगा AVL ट्री का, हंड्रेड परसेंट मिलेगा। ओके, अब इसी AVL ट्री को हम थोड़ा सा और आगे लेके जाते हैं। लास्ट टाइम जो एग्जाम्पल हमने लिया था वो था नंबर्स का, है ना। हमने नंबर्स को लेके AVL ट्री डिजाइन किया था। मैंने आपको कुछ एलिमेंट दिए थे, ठीक है, मुझे तो नंबर भी याद है one five six two eight eleven something like this, right. लेकिन यदि मान लो आपको एक AVL ट्री डिजाइन करना है स्ट्रिंग का, नाम का या कैरेक्टर का, ठीक है, जैसे फॉर एग्जांपल मैंने यहां पे ऑलरेडी कुछ कैरेक्टर लिखे हुए हैं, ठीक, ये कैरेक्टर की जगह नाम भी हो सकते हैं। मैं चलो अरे कोई भी नाम कंसिडर कर लेते हैं। मान लो बी से मैंने बोला ब्रजेश, मतलब ऐसा दिया होगा आपको Brajesh, suppose this is, uh, Fiza, ठीक है, सपोज दिस इज, uh, आई से ले लिया हमने इमरान, ठीक है, एन से हमने ले लिया नवीन, ठीक, एल से हमने ले लिया सपोज, uh, ठीक है, एनीथिंग, लवली, कोई भी नाम ले लो, ठीक है, पी से हमने ले लिया सपोज प्रीति या प्रीति ले लिया, ठीक है, जे से अरे जस्सी ले लिया, ठीक है, ए से हमने ले लिया आशीष ले लिया, ठीक है, दिस इज एच हिना और दिस इज, uh, व्हाटएवर जो भी है, डी है तो डैनी ले लिया सपोज, अरे कोई भी नाम ले लो, क्या फर्क पड़ रहा है, ठीक। ये क्वेश्चन अगर मान लो दिया है, मान लो आपको कैरेक्टर दिए हैं या मान लो आपको नाम दिए हुए हैं, ब्रजेश, फिजा, इमरान, नवीन, लवली, प्रीति, जस्सी, आशीष, हिना, डैनी। अब अगर आपको बोला गया design an AVL tree for this element, आपको इन एलिमेंट्स का AVL ट्री डिजाइन करना है, तो नंबर का AVL ट्री हमने लास्ट टाइम देखा था, लेकिन यदि आपको कुछ नाम दिए हैं, ये नाम कुछ भी हो सकते हैं, ये तो मैंने कुछ एग्जाम्पल के लिए लिए हैं, राइट। तो अब इसका AVL ट्री हम कैसे डिजाइन करेंगे, तो यहां पर आपको सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, आपको बस ये पता होना चाहिए, पता होना चाहिए कि आपका ना, मतलब यहां पर आप देखो फर्स्ट लेटर से हम स्टार्ट करेंगे, ठीक है, और आपको यह पता होना चाहिए अल्फाबेट में कौन सा लेटर किसके पहले किसके बाद आता है, मतलब लेफ्ट में कौन आता है, राइट में कौन आता है, विच इज वेरी सिंपल, बच्चों वाली बात कर रहा हूं मैं, ठीक है। चलिए तो हम देखते हैं, और बच्चों वाली बात नहीं, अगर आपको लगता है ना कि अपन कंफ्यूज होंगे तो बिल्कुल बिंदास कहीं कॉर्नर पे ए बी सी डी लिख लो, क्योंकि बाद में कंफ्यूजन क्रिएट ना हो कि ये इधर आएगा, ये लेफ्ट में है, ये राइट में है, ठीक है। अगर कंफ्यूजन है तो बेटर ऑप्शन है कि आप ए बी सी डी लिख लो, ताकि कंफ्यूजन का कोई क्वेश्चन ही ना रहे, ठीक। अब आप देखो इसका बैलेंसिंग फैक्टर या इसको हम डिजाइन करना शुरू करते हैं। कॉन्सेप्ट AVL ट्री का हमने लास्ट टाइम पढ़ा है, है ना। मतलब कॉन्सेप्ट मैं फिर से रिपीट नहीं कर रहा हूं, अगर आप में से किसी को कोई भी ये सेकंड वीडियो देख रहे हैं तो पहले आप एवीएल ट्री के प्रीवियस वीडियो को देखें ताकि आपको समझ में आएगा कि एवीएल ट्री होता क्या है, क्योंकि उसी का सेकंड पार्ट है, ठीक है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। ब्रजेश, पहला नाम है हमारा ब्रजेश, ये हमने लिया B R I J E S H, Brajesh, कोई भी नाम ले लो आप। फिजा, अब फिजा मतलब एफ, तो आपको ये देखना है, पहले लेटर से देखना है। पहला लेटर क्या था यहाँ पर हमारा ब्रजेश, ठीक है। अब आया मान लो फिजा, फिजा मतलब एफ, एफ को कंपेयर करना है बी से, तो एफ बी से बड़ा है या छोटा है? ऑब्वियसली बात है बड़ा है, राइट। तो कहाँ आएगा? इसके राइट में, as per the rule of B S T, ये आ गई Fiza. Balancing factor this is zero, sorry this is minus one, this is zero. क्यों? क्योंकि height of the left zero है, राइट वन है। पढ़ा है हमने last time, height of the left sub tree minus height of the right sub tree. अब एक क्वेश्चन ये आता है, सर अगर मान लो सेकंड नाम भी बी जैसा ही हुआ, मान लो बी से स्टार्ट हुआ, मान लो सेकंड नाम है भावना, तो बी से ही स्टार्ट हो रहा है, तो फिर कहाँ आएगा? तो फिर बी अगर लेटर सेम है तो अगले लेटर से कंपेयर करना है, अगर वो भी सेम है तो अगले लेटर से कंपेयर करना है। अब क्वेश्चन अगर पूरा नाम ही सेम हुआ, अरे नाम ही सेम हुआ तो आएगा ही नहीं, क्योंकि बीएसटी में डुप्लीकेट एलिमेंट अलाउड नहीं है। ये तो रूल हमने पढ़ा है कि BST don't allow duplicate element. तो ये अल्टीमेटली बना तो हम बीएसटी रहे हैं ना, लेकिन rule of the AVL tree के साथ कि हाइट क्या है, बैलेंस करना है, ठीक है। Then next name is Imran. Imran कहाँ आएगा? A B C D E F G H I, ये ही जो मैं आपसे बोल रहा था, ये इमरान। अब इमरान के आने के बाद, ठीक है, इमरान जब आया तो इमरान के आने के बाद बैलेंसिंग फैक्टर डिस्टर्ब हुआ है। देखो आप, ये हो गया आपका माइनस टू, ये हो गया आपका माइनस वन, ये हो गया आपका, अ, जीरो, ठीक है। डिस्टर्ब है क्योंकि बैलेंसिंग फैक्टर हमने क्या पढ़ा है, जीरो प्लस वन या माइनस वन होना चाहिए। यहां पर एक नोड ऐसा है जिसका बैलेंसिंग फैक्टर माइनस टू जा रहा है। रोटेशन तो बिल्कुल राइट राइट रोटेशन, ये देखो आप। अब मैं नाम का पहला लेटर लेके चलूंगा, पूरा नाम लेने की बजाय, ठीक है। आप देखो आप, अब ये रोटेशन जब हुआ तो हमारा ट्री क्या बन रहा है, this is B, sorry this is Fiza F, this is Brajesh B and this one is Imran I. ये हमारा ट्री बना है ना, दिस रोटेशन। और जब ये बना तो आप एक चीज नोटिस करना, बीएसटी का रूल, ब्रजेश बी जो है एफ से छोटा है, लेफ्ट में है, इमरान एफ के राइट में, बिल्कुल परफेक्ट, राइट। तो रोटेशन के बाद हमारा जो ट्री बना है वो ये है। मैं इसको थोड़ा सा प्रॉपर डिजाइन कर देता हूँ ताकि हमें अगले नोट के लिए दिक्कत ना हो। This is Fiza, this is Brajesh, this is Imran, ये हमारा ट्री है। समझ में आ रहा होगा, I hope you guys can understand this, अगर आपने प्रीवियस लेक्चर को पढ़ा है तो। Okay, the next is Naveen, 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 Naveen. चलिए एफ से कंपेयर करें तो A B C D E F G H I J K L M N. मैं बार बार आपको इसलिए बोल रहा हूं ताकि आपको समझ में आ जाए कि हम कैसे अटैच कर रहे हैं।
ठीक है, कि हम कैसे एन को राइट में क्यों लेके आ रहे हैं, बिकॉज वो आई से बड़ा है तो इसलिए वो राइट में जा रहा है, right. Balancing factor this is one minus two, दो है, माइनस वन है इसका, this one is zero, this one is minus one, this one is zero. Height of the left, height of the right, height of the left, height of the right, ठीक है, परफेक्ट है, कोई इशू नहीं है। अगला नोड आ सकता है लवली। लवली को एफ से कंपेयर करें, A B C D E F G H I J K L M N, मतलब एफ से बड़ा, आई से भी बड़ा, लेकिन एन से छोटा। तो लवली नवीन के लेफ्ट साइड में आ जाएगा, राइट। अब बैलेंसिंग फैक्टर अगर आप देखो तो बैलेंसिंग फैक्टर एफ का कितना आ रहा है, one two three, and this side is one, this is minus two zero, ठीक है, इधर एक दो एक माइनस टू, अरे this is two, this is one, sorry this is zero. I के लेफ्ट में कोई नोड नहीं है, आई के लेफ्ट में अगर कोई नोड नहीं है मतलब इसका जो हाइट है वो जीरो है, लेकिन लेफ्ट में डेप्थ दो जा रही है, तो this is minus two, this one is plus one, this is zero and no. अब देखो बैलेंसिंग फैक्टर फिजा का भी डिस्टर्ब है और बैलेंसिंग फैक्टर इमरान का भी डिस्टर्ब है, ठीक है। तो क्या करना है अब, रोटेशन। अब ये रोटेशन यहां पर आप देखो रोटेशन दो हो सकते हैं, अगेन सी it, ये दो रोटेशन हो सकते हैं, या तो मैं ये रोटेशन लूं दिस वन, या तो हम ये वाला रोटेशन लें, ठीक है, मतलब आई को मैं यहां लूं, एफ को लेफ्ट में लूं, ठीक है, और या फिर मैं ये शॉर्ट रोटेशन भी ले सकता हूं, सी दिस वन, दिस वन, ये वाला, इस रोटेशन से भी आप ले सकते हैं। लेकिन जब रोटेशन आप ये वाला लोगे तो आप ये ध्यान रखना कि एन के साथ लेफ्ट में एल भी आएगा, मतलब ये पूरा का पूरा रोटेशन इस तरीके से होगा, दिस वन, मतलब एन यहां पे, उसके लेफ्ट में एल, उसके लेफ्ट में आई, तो गड़बड़ होगा, ठीक है, समझ में आ रहा है ना। अरे ये एल इसके साथ अटैच है ना, तो ऐसा नहीं कि आप एन को ले जाओगे एल को छोड़ दोगे। फिर फिलहाल यहां पर जो रिक्वायरमेंट हमारी है अभी, उसके हिसाब से अगर हम ये वाला रोटेशन देखें, सी दिस वन, ये वाला, अभी मैं इस रोटेशन की बात करता हूं, तो इस रोटेशन से क्या होगा, लेट्स सी, आई यहां पे, ये तो डिस्टर्ब होगा ही नहीं, this is N, this is L, I आया रूट पे, अरे मैं इस रोटेशन की बात कर रहा हूं, ठीक, तो एफ इसके लेफ्ट में और बी इसके लेफ्ट में, सी दिस वन, ये वाला रोटेशन, तो आई आपका रूट नोड। अब बैलेंसिंग फैक्टर अगर हम चेक करें तो balancing factor of I become two two zero plus one zero plus one zero.
समझ में आ रहा है? मैंने ये वाला रोटेशन, शॉर्ट रोटेशन ये ले लिया। मतलब यह मैं अल्टीमेटली आपको क्या बोल रहा हूँ, आपको एग्जाम्पल देख के समझ में आना चाहिए कि कौन से रोटेशन से आपका ट्री बैलेंस हो सकता है। नहीं आ रहा है तो आप सारे रोटेशन अप्लाई करके देखो, आपको अप्लाई करके देखना पड़ेगा, नो अदर चॉइस। ऐसा नहीं होगा कि पहली बार में ही आपका ट्री रोटेट हो जाए या सॉरी ट्री बैलेंस हो जाए। गॉट my point? तो ये रोटेशन जब हमने लिया तो हमारा I now become the root node, ये एफ है, ये बी है, and this is now balanced. अब इस ट्री को मैं आगे बढ़ा सकता हूं, ठीक। तो अब <clears throat> नेक्स्ट इज, कहां तक आ गए थे हम? लवली प्रीटी। पी मतलब A B C D E F G H I J K L M N O P, P मतलब एन से बड़ा है, ठीक। अगर ये पी यहां पर आया तो बैलेंसिंग फैक्टर आई का वन टू टू जीरो, मतलब इधर से भी चले तो हाइट टू ही आ रही है। This is zero, this is zero, this is zero, this is plus one and this is zero, कोई इशू नहीं है। प्रीटी के बाद जस्सी आई से कंपेयर करें, A B C D E F G H I J, J मतलब आई से बड़ा लेकिन एन से छोटा, ठीक है। अरे समझ में आ रहा है? एल से कंपेयर करें तो एल से भी छोटा, मतलब जस्सी यहां पर आएगा जे। समझ में आ रहा है ना कैसे आई से ग्रेटर है लेकिन एन से छोटा है, जे के एल एम एन, एल से भी छोटा है तो यहां पर आ गया आपका जस्सी। इसके आने के बाद आप बैलेंसिंग फैक्टर फिर देखो आप सभी के, इधर तो डिस्टर्ब नहीं होगा, ये दो ही है। Height of the left to है आई के लिए, height of the left sub tree two है, height of the right one two three आ रही है, मतलब बैलेंसिंग फैक्टर होगा two minus three minus one, this is plus one, ये हो जाएगा one two one plus one zero zero zero. Clear हो रहा है कॉन्सेप्ट? ठीक है। अब इसके बाद आएगा आशीष, आशीष आएगा बी के लेफ्ट में, ये ए आशीष आया आपका बी के लेफ्ट में, ठीक है। जब बी के लेफ्ट में आशीष आया तो अब बैलेंसिंग फैक्टर चेंज हुआ है। Let's see, balancing factor अगर आप देखो तो आई का one two three, this is one two three, ठीक है, ये जीरो है, इधर भी I don't know कि I don't think कि कोई चेंज होगा, टू है वन है, this is plus one, plus one zero zero. लेकिन यहां पर आप देखो एफ का balancing factor one two plus two plus one zero, ये बैलेंसिंग फैक्टर एक नोड है जिसका डिस्टर्ब हुआ है, that is F. समझ में आ रहा है क्या करेंगे? समझ में आ रहा है? देखो आप ये रोटेशन, अरे हाँ आ ही गया होगा, ये वाला रोटेशन ले लो आप। जब ये रोटेशन आप लोगे this one, तो आपका जो नोड या जो आपका ट्री बनेगा वो कुछ इस तरीके से बनेगा, आई एन, एक मिनट मार्कर चेंज कर लें, I N, this is P, this is L, this is J, ठीक है, एंड दिस वन, ये रोटेशन अगर हुआ, ये बी, बी के राइट में एफ और बी के लेफ्ट में A. See this one, one two one two three minus one, one one zero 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 two one, plus one plus one zero zero, ये हो गया आपका बैलेंस ट्री। अब इसके बाद आएगा हिना और डैनी, ठीक है। तो हिना कहाँ पर आएगा? Hina, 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 I A B C D E F G H I, N से छोटा, एल से भी छोटा, जे से भी छोटा। अरे कैसे है, समझ में आ रहा ना? एच आई जे, तो एच हिना यहाँ आएगा, दिस इज एच, ठीक है। पर इस हिना के आने के बाद फिर ट्री डिस्टर्ब हुआ है, ठीक है। अगर डिस्टर्ब हुआ है तो आपको ये वाला रोटेशन ट्राई करो, या तो ये और या फिर आप ले सकते हो ये रोटेशन, सी दिस वन। अरे बैलेंसिंग फैक्टर चेंज हुआ है बच्चे, कैसे हुआ है ये देखो आप, one two three four, one two सभी का चेंज हुआ है। ये टू है हाइट, इधर वन टू थ्री फोर है, ये हो गया माइनस टू, चलो ये तो ठीक है। इधर जे का प्लस वन, जीरो, एल का प्लस टू, एन का प्लस टू, एक दो तीन नोड डिस्टर्ब हुए हैं एक एच के आने से, हिना को ऐड जब हमने किया, ठीक है। तो जब ये हुआ तो अब क्या करना है, सी दिस वन अगेन, अरे समझ में आ रहा है, रोटेशन ही है बॉस और कुछ नहीं है। अब ये रोटेशन आप दो देखो, आप एक तो ये रोटेशन जा रहा है अपना, see this one, and second ये भी जा सकता है, ये शॉर्ट रोटेशन, एक तो ये लॉन्ग रोटेशन, दूसरा ये वाला, ये, ये शॉर्ट रोटेशन, ठीक है। तो एक काम करते हैं, लॉन्ग रोटेशन को प्रेफरेंस देते हैं। लॉन्ग रोटेशन के कारण अब जो ट्री बनेगा it is something like I B A F, this one is L N P J H. पहले ये देख लो, आई के लेफ्ट में सारे इससे छोटे हैं, बी ए एफ, आई के राइट में A B C D E F G H I के बाद L, A B C D E F G H I J K L M N सब बड़े हैं, पी भी इससे बड़ा है, जे लेफ्ट में है, एच लेफ्ट में। मतलब पहले तो ये चेक करो कि कहीं रोटेशन के कारण आपके बी एस टी का रूल वायलेट ना हुआ हो, क्योंकि बी एस टी का रूल अगर वायलेट हो गया तो ट्री वहीं गलत हो गया। बात समझ में आ रही है ना, ठीक है। तो ये जे, अब देखो आप, इसके बाद अगर मैं ट्री को देखूं, one two three one two, balancing factor minus one, this is zero, one two one two, zero plus one zero minus one zero, perfect, कोई इशू नहीं है। लॉन्ग रोटेशन लिया, ठीक है, ये वाला रोटेशन लिया मैंने, शॉर्ट ना लेके लॉन्ग रोटेशन लिया। आप शॉर्ट रोटेशन से भी ट्राई करके देखो, अरे समझ में आ रहा है ना, ठीक है। अब इसके बाद आया डैनी। डैनी कहाँ आएगा? डैनी आई से छोटा, बी से बड़ा है, एफ से छोटा है, तो डैनी यहाँ आ जाएगा। पर इसके आने से भी कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है ट्री को, केवल बैलेंसिंग फैक्टर चेंज होगा मेरे ख्याल से बस। One two three, one two three, इधर से भी चले तो थ्री, ये zero, one two one, this is minus one, this is zero, this is plus one, this is zero. This is the final balance tree of the following element. Got my point? तो ये भी इंपॉर्टेंट है, और ये जो क्वेश्चन मैंने दिया है ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है इंटरव्यू के लिए भी और यूनिवर्सिटी एग्जाम्स के लिए भी। आप देखना सेम क्वेश्चन आपको पेपर में कहीं जगह मिलेगा, यही क्वेश्चन और यही नाम, लेकिन ये कोई फिक्स नहीं है। आप किसी भी नाम और किसी भी स्ट्रिंग को लेके बीएसटी के रूल के साथ एवीएल ट्री डिजाइन कर सकते हैं। तो I hope you guys can understand what is AVL tree, what is rotation, left rotation कब लेना है, लॉन्ग रोटेशन क्या है, शॉर्ट रोटेशन क्या है, balancing factor the most important concept, balancing factor क्या है। ओके, तो I hope you guys enjoy this lecture. So मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में फिर एक नए और शानदार टॉपिक के साथ। Bye bye.